नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke, मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. सूर्य का महापरिवर्तन, सूर्य पहुंचे मिथुन राशि में। 15 जून से लेकर के 16 जुलाई तक मिथुन राशि में सूर्य रहेंगे। वृषभ से राहु का साथ छोड़ करके आए हैं। मिथुन राशि में सूर्य का प्रभाव क्या रहेगा? मिथुन राशि में सूर्य अपनी राशि से, सिंह राशि से एकादश में आए हैं, अर्थात अच्छी पोजीशन पर आए हैं। राहु के साथ थे, ग्रहण दोष में थे। सूर्य ग्रहण भी पिछले दिनों में हम लोगों ने देखा। अब सूर्य ग्रहण से मुक्ति प्राप्त कर चुके हैं। 15 दिन लगता है इनको मुक्ति में और सूर्य मुक्ति प्राप्त कर चुके हैं। तो मिथुन राशि में एक महीने रहेंगे ये। आइए जानते हैं मेष से लेकर मीन तक क्या प्रभाव पड़ेगा सूर्य की इस संक्रांति का, सूर्य के इस राशि परिवर्तन का, महापरिवर्तन का सकारात्मक परिणाम होने जा रहा है। पहली बात तो आप लोग निश्चिंत हो जाइए। आप लोग अक्सर बोलते हैं ना कि बहुत निगेटिव बताता हूँ, निगेटिव भी बताता हूँ और निगेटिव ही भी बताऊं तो भी आपको आगाह करना उद्देश्य होता है। अब जो डरने वाले होते हैं वो डर जाते हैं, जो मजबूत होते हैं वो बढ़ जाते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की, जिसको आप लोग मेष अर्थात एरीज भी कहते हैं। आपके लिए सूर्य का ये परिवर्तन पंचमेश होकर के तृतीय भाव में आ रहा है। आपके लिए मेहनत के कई दरवाजे खोलेंगे, आपके अंदर जुनून और जज्बा आएगा। भाइयों के साथ विवाद, प्रेमी प्रेमिका के साथ विवाद, बच्चों के साथ विवाद समाप्त हो जाएगा। शिक्षा में मन लगेगा, रुके काम बनेंगे और कदम आगे बढ़ जाएगा। तो आपके लिए मेष राशि वालों के लिए यह परिवर्तन बहुत अच्छा है। इसमें आलस्य मत करिएगा, नहीं तो आपके लिए दिक्कत आएगी। वृषभ राशि, द्वितीय भाव में सूर्य आ रहे हैं, चतुर्थ के स्वामी होकर के बहुत सारी सुख सुविधाओं की चीजों में वृद्धि करेंगे। थोड़ा सा वाणी में आपके एग्रेशन आएगा तो वहां पर आपको नियंत्रण रखना होगा। बैंक बैलेंस बढ़ेगा, बड़ों का आशीर्वाद मिलेगा। परिवार में किसी नन्हे और नए मेहमान के आगमन की संभावना है। वाहन और मकान संबंधी जो मानसिक चिंता थी वो दूर हो जाएगी। अगर किसी का मां के साथ मनमुटाव चल रहा था तो वो भी दूर हो जाएगा। मिथुन राशि आपकी राशि में ही आ रहे हैं, थर्ड हाउस के स्वामी होकर के मेहनत बहुत करवाएंगे, परिणाम उसके अनुसार थोड़ा सा कम मिलेगा। मैरिड लाइफ में दिक्कत हो सकती है, क्रोध बढ़ सकता है, बच्चों को लेकर के कुछ मानसिक तनाव बढ़ सकता है। दाहिने हाथ में फ्रैक्चर आदि की संभावना है, चोट आदि की संभावना है। मिथुन वालों को थोड़ा सा संयमित और, अ, अनुशासित रहने की आवश्यकता है। कर्क राशि, आपके लिए, कर्क राशि वालों के लिए बारहवें के स्वामी होकर के आपकी राशि में आ जाएंगे, माफ कीजिएगा दूसरे के स्वामी होकर के, सेकेंड हाउस के लॉर्ड होकर के। और कर्क वालों के लिए देखिए उलझ गया बातों बातों में।
दूसरे के स्वामी होकर के बारहवें में आएंगे, सेकेंड हाउस के स्वामी होकर बारहवें में आएंगे। कर्क वालों के लिए अनावश्यक खर्च बढ़ेगा, परिवार में विघटन की स्थिति आएगी, धन कोई हड़पने की कोशिश करेगा, पैसा कहीं ब्लॉक हो सकता है। सिंह राशि, खुद के स्वामी होकर के एकादश में पहुंचेंगे, धन का लाभ होगा, नौकरी में प्रमोशन होगा, वाहन का सुख मिलेगा, प्रेम संबंधों की प्रगाढ़ता आएगी, प्रेम संबंध बढ़ जाएंगे। कन्या राशि, कन्या राशि वालों के लिए दसम भाव में ये स्थिति रहेगी, टेंथ हाउस में रहेंगे और बारहवें के स्वामी होकर के बैठेंगे। स्थिति ठीक है, कोई बहुत दिक्कत नहीं, क्योंकि दसम भाव में सूर्य स्थान बल पाते हैं, तो कार्य क्षेत्र में आपका दबदबा रहेगा। लेकिन बच्चे जो हैं कन्या राशि के, उनको पढ़ने में मन कम लगेगा, चंचलता आएगी, गुस्सा बढ़ेगा। बाकी पिता के साथ संबंधों में मधुरता आ जाएगी, अगर पिता के साथ कुछ विवाद चल रहा था। तुला राशि, तुला राशि वालों के लिए भाग्य स्थान पर सूर्य की उपस्थिति ठीक ठीक है, कोई बुरी भी नहीं, कोई अच्छी भी बहुत नहीं है। भाग्य थोड़ा सा कम होगा, कमजोर होगा, शादी टूट सकती है, विवाह टूट सकती है, बच्चों को लेकर के कुछ उलझन बढ़ सकती है, धन आपके पास आता रहेगा, प्रतिष्ठा में आपके किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वालों के लिए अष्टम भाव में सूर्य की उपस्थिति रहेगी। वृषभ से तो फिर भी बहुत अच्छी रहेगी। दाम्पत्य जीवन में जो दिक्कतें थीं, जो परेशानियां थीं, उनसे थोड़ी हद तक मुक्ति मिल जाएगी। फिजिकल डिस्टेंस बनेगा, शारीरिक दूरी बनेगी, आप कहीं जाएंगे, पत्नी कहीं जाएगी, पत्नी कहीं जाएगी, आप कहीं, पति कहीं जाएंगे, ऐसे उलझन आ सकती है। धनु राशि, धनु राशि वालों के लिए सूर्य भाग्य के स्थान के स्वामी होते हैं और उपस्थिति रहेगी सप्तम भाव में। व्यक्तित्व में निखार आएगा, दो राय नहीं, व्यक्तित्व आपका परिष्कृत होगा, इंटरव्यूज में सफलता मिलेगी, धन की स्थिति अच्छी रहेगी, पैसे में कोई समस्या नहीं आएगी, रुके धन की प्राप्ति होगी। पॉलिटिकल लोगों को विशेष लाभ होने वाला है जो पॉलिटिक्स में है। मकर राशि, मकर वालों के लिए सूर्य अष्टम के स्वामी होते हैं और रहेंगे छठे में, सारे दुश्मनों का नाश करेंगे, आपके लिए कई सारे बहुत अच्छे अच्छे रास्ते खोलेंगे, आपको धन की स्थिति बहुत अच्छी करेंगे, रुके धन की प्राप्ति कराएंगे, वाहन का सुख दिलाएंगे, प्रेम संबंधों में जो झगड़े थे वो खत्म हो जाएंगे। कुंभ राशि, सप्तम के स्वामी हैं और रहेंगे पंचम में, ठीक है यहाँ स्थिति, प्रेम बढ़ेगा, बच्चे की प्राप्ति होगी, कंसीव नहीं हो रहा होगा तो बच्चा कंसीव हो जाएगा और आपके लिए कई सारे रास्ते खोलेंगे। बाहर की यात्राएं हो सकती हैं, धन यात्रा के माध्यम से भी आपको जरूर मिलेगा। मीन राशि, आपके लिए सूर्य मीन राशि वालों के लिए छठे के स्वामी होते हैं।
और बैठेंगे फोर्थ हाउस में। आपके लिए समय ठीक नहीं है। कर्ज एकदम से बढ़ेगा, पैसा ब्लॉक होगा, प्रसिद्धि में आंच आएगी, गुप्त संबंध उजागर होंगे, कुछ षड्यंत्र के शिकार होंगे, तनाव बढ़ सकता है, सोच समझकर फैसला लेना होगा। प्रयोग क्या करना चाहिए सूर्य की इस झंझावात से? जैसे दो तीन राशि वालों के लिए ठीक नहीं है, मिथुन खास तौर पर है, मीन खास तौर पर है, क्या उपाय करना चाहिए आपको? प्रयोग के तौर पर रिंग फिंगर में, राइट हैंड के रिंग फिंगर में थोड़ा सा घी लगाकर और सूर्यदेव को देखते हुए ओम घृणि सूर्याय नमः का जाप करते हुए इसे छिड़काव कर दीजिए। थोड़ा सा घी लगाइए और छिड़क दीजिए ऐसे करके। रोज सुबह नहाने के बाद इसे कर दीजिएगा। सात्विक रहिएगा। पत्थर सत्यानाश करते हैं, कोई अगर माड़ी कोड़ी पहना होगा तो निकाल फेंकिएगा। गंभीर समस्याएं हो सकती हैं आपके लिए, सावधान रहें, मुश्किलें बढ़ सकती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, हमें अनुमति दीजिएगा। आप लोग अपना बहुत ख्याल रखिए। तो ग़ाज़ियाबाद में अगर मुलाकात करना चाहते हैं तो जून जून तक के लिए ग़ाज़ियाबाद में एक स्पेशल डिस्काउंट किया गया है, इकहत्तर सौ में दो कुंडली, जो अब तक सिर्फ एक हुआ करती थी, तो पैंतीस सौ में एक हो गई, लेकिन दिखाना दो पड़ेगा, मतलब सेवेंटी वन हंड्रेड देना है, दो का छूट मिल गया है। ये नहीं कि हमें तो एक का दिखाना है पैंतीस सौ में, ना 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 ना, ऐसे नहीं। तो देख लीजिए आप लोग अगर अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो ये जून जून तक के लिए है, तो ग़ाज़ियाबाद में आप लोग अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।